Hello everyone, welcome to Ekki's kitchen. आज मैं लेकर आई हूँ poha chivda की रेसिपी, जिसे कि मैंने बिना तले ही सिर्फ दो टेबलस्पून घी में बनाया है। ये काफ़ी हेल्दी और टेस्टी है। आप इस खट्टा मीठा और चटपटा पोहा नमकीन को बनाकर गिल्ट फ्री होकर खा सकते हैं। तो आइए अब हम इस poha chivda को बनाने की रेसिपी देखते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यूज़ किया है तीन कप Thin Poha. आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पतला वाला पोहा है जो कि आसानी से रोस्ट हो जाता है। इस पोहा को हमें पैन में ड्राई रोस्ट करना है। इसके लिए हमें कोई भी तेल या घी की ज़रूरत नहीं है। पोहा को हम हल्के हाथों से चलाएंगे ताकि ये टूटे नहीं। आप इसे इस तरह से दो स्पून का यूज़ करके भी मिक्स कर सकते हैं। ये काफ़ी आसानी से रोस्ट हो जाता है। तो हमें इस पोहा को बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से क्रिस्पी होने तक रोस्ट करना है। जब पोहा अच्छे से रोस्ट हो जाता है तो ये थोड़ा सा श्रिंक हो जाता है और काफ़ी क्रिस्पी हो जाता है। तो ये हमारा पोहा अब रोस्ट हो चुका है। इस टाइम पे हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसी पैन में लेंगे टू टेबल स्पून घी। आप इसके जगह कोई भी ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। घी में हम डालेंगे वन फोर्थ कप मूंगफली और इसे घी में ही रोस्ट करेंगे। मूंगफली को हमें आधा ही रोस्ट करना है। जब इसका कलर चेंज हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पे लिए हैं मैंने थोड़े से आलमंड, जिसको कि मैंने बीच से Split कर लिया है। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे काजू, इसे भी मैंने बीच से Split कर दिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को थोड़ी देर तक बिल्कुल लो फ्लेम पे ही रोस्ट करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि ड्राई फ्रूट्स थोड़ा सा रोस्ट हो गया है और इसका कलर भी स्लाइटली चेंज हो गया है। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे रोस्टेड चना दाल। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं हो तो आप इसके जगह रोस्टेड चना का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा किशमिश, जो कि बहुत ही अच्छा मीठा टेस्ट लेकर आता है। इसके साथ ही मैंने ऐड किया है सूखा हुआ नारियल। आप चाहें तो इसे इस तरह से बारीक चॉप कर सकते हैं या लंबाई में भी कट कर सकते हैं। बस अब हमें इन सभी चीज़ों को थोड़ी देर तक रोस्ट करना है। सबसे लास्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा करी लीव्स। इसे भी हम क्रिस्पी होने तक रोस्ट करेंगे। chivda में करी लीव्स का टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। यहाँ पे मैंने ऐड किया है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा सादा नमक और थोड़ा सा काला नमक, हाफ टेबल स्पून आमचूर पाउडर और हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सबको हम चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इस टाइम पे गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून शुगर पाउडर और इसे भी बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। शुगर पाउडर ऐड करने से ये ज़्यादा मीठा नहीं होता है, बल्कि ये सारे टेस्ट को बैलेंस करता है और काफ़ी अच्छा खट्टा मीठा टेस्ट लेके आता है। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे अपने रोस्टेड पोहे और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे।
बस हमें इसे इसी तरह से चलाते हुए थोड़ी देर तक मिक्स करना है ताकि सारे मसाले और ड्राई फ्रूट्स अच्छे से मिक्स हो जाएं। और ये हमारा crispy and tasty poha chivda बनकर तैयार है। इस poha chivda को आप एयर टाइट डब्बे में एक महीने तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। ये नो फ्राई पोहा काफ़ी हेल्दी है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। तो आप भी इस चटपटा poha chivda को ज़रूर बनाइए और गिल्ट फ्री होकर इसे इंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी हेल्दी पोहा नमकीन की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में ही Ekki's Kitchen को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको मेरे सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। फिर मिलते हैं ऐसी ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।